लोकसभा चुनाव 2024 के लिए बीजेपी ने अपने एक उम्मीदवारों की पहली लिस्ट कल शाम यानी 2 मार्च को जारी कर दी है। इस लिस्ट में कई दिग्गज नेताओं के नाम शामिल हैं, वहीं कुछ सीटों पर अभी भी सस्पेंस जारी है। ऐसा माना जा रहा है कि इस बीच कुछ उम्मीदवारों के नाम का ऐलान पार्टी कांग्रेस और सपा के उम्मीदवारों के नाम घोषित करने के बाद करेगी। खैर, बात अगर पहली लिस्ट की करें तो इस सूची में पार्टी ने कई सरप्राइज दिए हैं। सबसे ज्यादा हैरानगी वाली बात यह थी कि इन एक नामों में सिर्फ एक ही मुस्लिम उम्मीदवार का नाम शामिल था। वो नाम है अब्दुल सलाम। पार्टी के लिस्ट जारी करते ही अब्दुल सलाम का नाम खूब चर्चा में आ गया। आखिर कौन है अब्दुल सलाम, उनका राजनीतिक करियर कितना लंबा है, ये सभी सवाल सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं। तो आइए आज इस वीडियो में आपको इन्हीं सवालों के जवाब देते हैं। मेरा नाम है कुंवर शर्मा और आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। अपनी पहली लिस्ट में भारतीय जनता पार्टी ने केरल की 12 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा की है, जिसमें से एक नाम अब्दुल सलाम का भी है। बीजेपी ने केरल के एक मुस्लिम चेहरे को टिकट दिया है। उन्हें केरल के Malappuram से टिकट दिया गया है। एक उम्मीदवारों में से केवल एक मुस्लिम उम्मीदवार होने की वजह से उनकी खूब चर्चा हो रही है। अब्दुल सलाम का नाम पहले से ही तय माना जा रहा था। उन्हें बीजेपी ने उन्हें टिकट देकर इस बात पर मोहर भी लगा दी। अब्दुल सलाम केरल के तिरूर के रहने वाले हैं। 2019 में वो बीजेपी में शामिल हुए थे। 2021 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने 135 नेमोम निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा था। उनके लिंक्डइन प्रोफाइल के मुताबिक 2011 से 2015 तक अब्दुल सलाम कलिकट यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे हैं। अब्दुल 2018 तक अध्ययन कार्य से जुड़े रहे। उन्होंने एक रिसर्च पेपर्स लिखे हैं जो प्रकाशित हो चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने 15 रिव्यू आर्टिकल और 13 किताबें लिखी हैं। माई नेता डॉट इन्फो के मुताबिक अब्दुल सलाम ने 2021 में जो हलफनामा दाखिल किया था उसमें उन्होंने अपनी संपत्ति 6 करोड़ रुपए से ज्यादा घोषित की थी। आपको बता दें कि बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के लिए पहली लिस्ट में जिन एक उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है उनमें सैंतालीस युवा नेता हैं जो 50 साल से कम उम्र के हैं। इसके अलावा इनमें 28 महिलाएं हैं। वहीं 27 अनुसूचित जाति यानी एससी उम्मीदवारों को टिकट दिया गया है। इसके अलावा 17 एसटी और सत्तावन उम्मीदवार ओबीसी कैटेगरी से हैं। एक उम्मीदवारों की लिस्ट में केवल एक ही नाम मुस्लिम मुस्लिम उम्मीदवार का है। आने वाली लिस्ट में देखना होगा कि बीजेपी कितने मुस्लिम चेहरों को मैदान में।